गुड इवनिंग एवरीबॉडी दूसरी तीसरी बार रिकॉर्ड करने पड़ा है, बहुत दिक्कत से हो रहा है रिकॉर्ड, पता नहीं कैसा जाएगा यार, मूड ख़राब हो गया पूरा, दो बार हो चुका रिकॉर्ड और आवाज़ ही नहीं गई सही से। तो देखते हैं, पहले मैं आपको टीम दिखा दूं ताकि, क्योंकि लेट गया तो आप, आप गाली तो दोगे ही, तो दे लो भाई, लेकिन <laughs> ये है मेरी टीम अभी के लिए। इसमें रिस्की वाइस कैप्टन की चॉइस, अगर ज़िंदगी में थोड़ा रिस्क लेने का मन हो, उम्मीद आसिफ की तरफ देख सकते हो। अरशद इकबाल एक चॉइस है, नहीं तो समील गुल एक चॉइस है जिस पे आप जा सकते हो। ये थोड़े से रिस्की चॉइसेस है, ध्यान रखना। सेफ चॉइस में ये तीन ऑप्शन आते हैं, Kamran Akmal batting first, Shoaib Malik normally batting second, लेकिन बाबर आजम खासकर चेज़ करते वक्त ऑप्शन में आता है, ठीक है। और जनता की टीम है, चेंज क्या है, शरफिन रदरफोर्ड आ जाएंगे यहाँ पे और मोहम्मद आमिर हैं। आमिर के बारे में मैंने बहुत बात करी है, लेकिन चलो चलते हैं वापस। तो देखो भाई, आपने देख लिया टीम, मैंने क्योंकि मैं दो तीन बार रिकॉर्ड कर चुका हूँ तो वापस बता रहा हूँ फिर से सब कुछ। कराची पेशावर का मैच है, पेशावर का मैच है और फर्स्ट एलिमिनेटर है। फिर आगे जो भी जाएगी टीम जीतेगी वो आगे जाएगी, हारने वाली बाहर हो जाएगी। टूर्नामेंट में कैसा परफॉर्मेंस है ये आपको बहुत क्लियर कट पता है, ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, वही प्लेयर्स हैं। मैं वेन्यू का आपको बताना चाहूँगा तो वेन्यू पे थर्टी प्लस एवरेज में अकमल और शोएब मलिक आते हैं, यहाँ से बाबर आजम और नजीबुल्लाह जादरान। बॉलिंग में वहाब रियाज और यहाँ से इमाद वसीम और परेरा। अब देखते हैं परेरा को खिलाया जाता है कि नहीं। फिलहाल के लिए ये एवरेजेस थे, और अगर आप टॉस वाइज एनालिसिस में भी देखोगे तो आपको वहाब रियाज का डिसेंट परफॉर्मेंस दिखेगा। बॉलिंग फर्स्ट करते वक्त इकलौता आखिरी मैच था जिसमें उन्होंने परफॉर्म नहीं किया, तो उसमें उन्होंने बैटिंग से रन बना दिए, मस्ट पिक हैं इसीलिए। और इवन कप्तान वाइस कप्तान भी बना सकते हो अगर आप थोड़ा सा पंगे लेना चाहते हो अपनी टीम से, तो फर्स्ट बॉलिंग करते वक्त ज़रूर ट्राई कर सकते हो, ठीक है। जज़ाई ज़ीरो और सिक्सटी थ्री कब परफॉर्म करने कुछ पता नहीं। हैदर अली बहुत पोटेंशियल, लेकिन अभी तक नहीं चल पाए हैं। ग्रैंड लीग में आपको बिल्कुल ट्राई करने चाहिए ये प्लेयर्स, लेकिन स्मॉल लीग के बहुत क्लियर कट ऑप्शन दिख रहे हैं हमें। अकमल बहुत अच्छा कर रहे हैं इस वेन्यू पे, खासकर बैटिंग फर्स्ट करते वक्त। चेज में भी एक फिफ्टी है। इरफान इमरान एक एक विकेट है और बाकी शरफेन ठीक ठाक हैं। शोएब मलिक ने अच्छा किया है चेज करते वक्त, ये आपको चार रिकॉर्ड्स दिखा रहा है। और बैटिंग फर्स्ट करते वक्त हेड टू हेड में अच्छा करा है, ये आपको दिखेगा। उमेद आसिफ ज़्यादा टाइम तक ये जीरो विकेट पर रह नहीं सकते, जैसे ये बॉलिंग कराते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि परफॉर्म कर सकते हैं। अब फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग, एक आध विकेट मिल सकता है, ऐसा मुझे लगता है। और फर्स्ट इनिंग में जो जिनको ऑलमोस्ट विकेट मिल रहे हैं हर बार, वो है समीन गुल। तो ये दो ऐसे प्लेयर हैं जो थोड़े से अलग हट के रहेंगे। कराची के लिए इमाद वसीम डिसेंट कर रहे हैं, अब बॉलिंग भी कर रहे हैं। उसके अलावा अरशद इकबाल ने एक दो विकेट लिए, अब्बास अफरीदी ठीक हैं, परफॉर्मेंस कर रहे हैं। बाबर आजम, इनका भाई बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड दोनों में ही अच्छा है, लेकिन बैटिंग सेकंड ये चेज मास्टर माने जाते हैं। चैडविक वॉल्टन जैसा कुछ जॉनसन चांस ने किया वैसा अगर ये कर जाएं तो उससे बचने के लिए आपको इनको एक टीम में ज़रूर रखना चाहिए। As a captain vice captain रख लो या एज अ नॉर्मल प्लेयर रख लो। जीएल में, जीएल की बात कर रहा हूँ मैं स्पेसिफिकली। दानिश अजीज़ ये बॉलिंग भी कर लेते हैं, लेकिन मिली नहीं इनको पिछले मैच में, बैटिंग से बहुत रन बना दिए थे। गप्तिल इंटरनेशनल लेवल प्लेयर, लेकिन पंद्रह के ऊपर नहीं गया था एक मैच को छोड़ के, और बैटिंग फर्स्ट में ये नॉर्मली थोड़ा सा हलचल मचाते हैं। मोहम्मद आमिर, एक भी मैच नहीं हुआ भाई पिछले छः में से जिनमें इनको विकेट मिला, कोई नहीं लगा इनको। ग्रैंड लीग में फर्स्ट बॉलिंग करते वक्त कप्तान बना के बिल्कुल छोड़ देना, मतलब एक टीम में तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट ये करना है। अगर जीरो भी लेके जाएँ वैसे भी कुछ घंटा नहीं उखाड़ लेते, लेकिन अगर ये तीन चार विकेट ले गए अरे दो भी ले गए तो समझ लो कि वो टीम आपकी कितनी अलग हो जाएगी जिन जो लोग सोच भी नहीं रहे। इलियास मस्ट पिक है, रखना ज़रूरी है। जादरान फर्स्ट बैटिंग करते वक्त अच्छे रहते हैं, शर्जील फर्स्ट बैटिंग करते वक्त, ये मैं बता चुका हूँ। वकास मकसूद एक एक विकेट ले चुके हैं अभी तक तीन इनिंग्स में। ये शॉर्टलिस्ट है जो ऑलमोस्ट आपने देख ली, मैंने यही टीम पिक कर रखी है, आगे भी आपने देख लिया होगा। ग्रैंड लीग में आप वॉल्टन, नजीबुल्ला और गप्तिल को ट्राई कर सकते हो। मैं आपको बोलूँगा बॉलर्स थोड़ा सा पहली इनिंग के बॉलर्स पे ज़रूर ट्राई करना ग्रैंड लीग में, वो एक हेल्प करेगा। हेड टू हेड में दोनों टीम में कराची हेड टू हेड में पाँच मैच में आ गए, लेकिन ओवरऑल पेशावर आ गए। इस वेन्यू पे भी पेशावर ने एक मैच अपना जीता है। ठीक है, मैं आपको आखिरी दो मैचेस के परफॉर्मेंस देखोगे तो रदरफोर्ड ने थोड़ा बहुत परफॉर्म किया है, उसके अलावा कामरान अकमल ने किया है जो आपको दिख रहा है, जज़ई ने एक मैच में किया है, और बाबर आजम का नाम हमेशा ही रहता है। तो ये कुछ परफॉर्मेंस है। बॉलिंग में इलियास के विकेट्स हैं जो आपके सामने हैं, और वहाब रियाज दिख रहे हैं आपको ऊपर। तो ये कुछ परफॉर्मेंसेस हैं। कंसिस्टेंसी में देखोगे तो आमिर इससे पहले बहुत कंसिस्टेंट थे जो अब नहीं हो पाए, और इसी वजह से मैं आपको कह रहा हूँ भूलना मत ये चीज़। बाबर आजम, शोएब मलिक पहले भी परफॉर्म कर चुके हैं, ये आपको यहाँ से दिख रहा है। यहाँ बाबर आजम, इमाद वसीम दिखेंगे और आसिफ के विकेट दिखेंगे, ठीक है। और उसके बाद कामरान अकमल का परफॉर्मेंस, फिर से कामरान अकमल का परफॉर्मेंस, वहाब रियाज का फिर से, इमाद वसीम का फिर से, और आमिर का फिर से। तो इसीलिए वजह बार बार बोल रहा हूँ आमिर को क्यों ट्राई करना, कर लेना, नहीं करेगा परफॉर्म नहीं करेगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कर गया तो आप सोचो क्या होगा। Malik Kamran Akmal head to head में भी है और वेन्यू में भी अच्छा परफॉर्मेंस है। इमाम खेलेंगे नहीं और वह मुझे जितना पता है लग रहा है, और वहाब और उमेद हम दोनों अपनी टीम में रखेंगे। सामने से कराची से बाबर आजम मस्ट पिक हैं, इमाद वसीम मस्ट पिक हैं और मोहम्मद आमिर स्मॉल लीग में लेना हो ले लो, लेकिन जीएल में ज़रूर करना है भाई। ये स्मॉल लीग तो आपका अपना हिसाब से आप चेंज कर सकते हो। वहाब रियाज मस्ट से भी ज़्यादा मस्ट पिक हैं, कुछ करें ना करें हमें अपनी टीम में रखना है। हैदर अली जैसे मैंने कहा टैलेंट बहुत है लेकिन वेस्ट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, और जीएल में एक टीम में बना के भूल जाना। मैं उम्मीद करता हूँ आप ग्यारह टीम्स बनाते होगे और इसीलिए मैं ऑप्शन दे रहा हूँ जो आपको उसको ट्राई करना ज़रूर है। कामरान अकमल ज़रा देखो इस साइड के अगेंस्ट में यार कितना अच्छा खेलता है, seventy five, seventy seven, eighty six, one zero four. Failures भी हैं चार, लेकिन चार जो इनिंग खेली हैं वो बीस के निकलने के बाद उन्होंने ज़बरदस्त खेली हैं, ठीक है। चेस करते वक्त एक ही इनिंग है, हालांकि बैटिंग फर्स्ट करते वक्त ज़्यादा है। और नीचे आएंगे तो शोएब मलिक का बैटिंग फर्स्ट करते वक्त उल्टा ज़्यादा अच्छा दिखेगा, ऊपर चेस करते वक्त था वेन्यू पे और हेड टू हेड में बैटिंग फर्स्ट करते वक्त, तो एज अ प्लेयर आपको रखना ज़रूरी है। समीन गुल फर्स्ट बॉलिंग में अच्छे डिफरेंशियल चॉइस हैं, जैसे उमेद आसिफ हैं। उमेद आसिफ थोड़े रिस्की हैं, समीन गुल थोड़ा सा सेफ है, लेकिन उमेद आसिफ बैटिंग भी कर लेते हैं, ये ध्यान रखना। इमाद वसीम ठीक कर रहे हैं हेड टू हेड में, और उसके अलावा बाबर आजम ये भी बहुत अच्छा कर रहे हैं, खासकर चेस करते वक्त ज़बरदस्त रिकॉर्ड है इनका चेस करते वक्त। और उसके अलावा मोहम्मद आमिर, क्यों बोल रहा हूँ देखो ज़रा बॉलिंग फर्स्ट करते वक्त इस साइड के अगेंस्ट में रिकॉर्ड, तो पता नहीं कितने समय तक विकेटलेस रहेंगे, पिछले छः मैच में एक भी विकेट नहीं मिला, लेकिन ऐसा ज़्यादा होना नहीं चाहिए मेरे हिसाब से, तो इसलिए एक वजह है जो आप जीएल में ट्राई करने को बोल रहा हूँ मैं। स्मॉल लीग में तो आप कर ही सकते हो, देख लिया आपने टीम में। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, और मैंने आपको ऑलरेडी टीम दिखा दी है, एक बार फिर से देख लो। ये अभी के लिए मेरी टीम है और ये है जनता की टीम। रदरफोर्ड वर्सेस जज़ाई में अभी मैंने जज़ाई, जज़ाई ले रखा है, रज़ाई लेके सोए ना इसलिए, और यहाँ पे रदरफोर्ड हैं, तो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। All the best.